हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर SUMAN GUPTA, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ और kingdom of health YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आपने प्रश्न पूछा है कि अगर operation के बाद धागा अंदर रह जाए तो कोई दिक्कत हो सकती है क्या? और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रही हूँ कि महिलाओं में अक्सर जो पेट पे operation किए जाते हैं वह या तो बच्चे की डिलीवरी कराने के लिए एज cesarean section किया जाता है या फिर बच्चेदानी या अंडेदानी में कोई खराबी आने पर महिलाओं के पेट पर operation किया जाता है। यहाँ पर मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि यह जो इंसीजन हम या चीरा जो हम लगाते हैं पेट पर, वह वर्टिकल इंसीजन यानी कि खड़ा चीरा हो सकता है, जो कि नाभि के कुछ इंच नीचे से लेकर नीचे जो हेयर लाइन होती है उससे थोड़ा ऊपर तक लगाया जाता है। और जो दूसरा जो इंसीजन होता है वह होता है ट्रांसवर्स इंसीजन, यानी कि
आड़ा चीरा, जो कि।
प्यूबिक हेयर लाइन होती है उससे थोड़ा सा ऊपर देते हैं। और यहाँ आप देख रहे हैं कि यह हमने सबक्यूटेनियस स्टिचिंग की है मोनोक्रिल के द्वारा, और मोनोक्रिल एक एब्जॉर्बेबल सूचर होता है और स्किन को क्लोज जो किया है वो सबक्यूटेनियस स्टिचिंग से किया है। ये वाइक्रिल से skin closure किया गया है, सबक्यूटेनियस सूचरिंग की गई है। यहाँ एथिलॉन से इंटरप्टेड skin closure किया गया है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने सवाल यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में डालकर पूछ लीजिए। और अगर आप डॉक्टर SUMAN GUPTA से पर्सनल गाइडेंस या कंसल्टेशन करना चाहते हैं तो हमारी जो वेबसाइट है उसके द्वारा आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और मैं अब आपको बताने जा रही हूँ कि किस तरीके से हम स्टिच रिमूवल करते हैं और किस तरीके के सूचर मटेरियल को किस तरीके से निकाला जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह ट्रांसवर्स सुप्राप्यूबिक इंसिजन है, cesarean section इस पेशेंट में हुआ है और सबकुटेनियस skin closure किया गया है ethilone non absorbable suture material से, जो कि घुलने वाला टाँका नहीं है, लेकिन यह स्किन फ्रेंडली होता है। इससे स्किन में कोई ऐसी रिएक्शन नहीं होती है कि जिसकी वजह से परेशानी हो। दोनों तरफ इंसीजन लाइन के नॉट्स दी गई है, एक तरफ से गांठ को काट दिया गया है और दूसरी तरफ से धागे को खींचकर निकाल लिया गया है। यह एथिलॉन है और नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर है, मतलब घुलने वाला टाँका नहीं है। और आप देख रहे हैं कि स्किन की जो सूचर लाइन है, इंसीजन लाइन है, वह हेल्दी है और उससे कोई डिस्चार्ज नहीं आ रहा है। अगर आपका operation पूर्णतः स्टरलाइज टेक्निक से किया गया है और आपके शरीर की घाव भरने की क्षमता बहुत अच्छी है तो stich line से कोई डिस्चार्ज नहीं आता है और आपकी हीलिंग भी अच्छी होती है।
ये दूसरे operation के पेशेंट हैं जिनमें कि cesarean section किया गया है और प्यूबिक हेयर लाइन से ऊपर आड़ा चीरा दिया गया है और एथिलॉन लगाकर interrupted suturing द्वारा skin closure किया गया है और जो सूचर मटेरियल है वह ना घुलने वाले टाँके यानी कि non absorbable suture material है। operation के टाँके मरीज की परिस्थिति को देखते हुए operation के आठवें दिन से लेकर चौदहवें दिन के भीतर कभी भी काटे जा सकते हैं। अलग अलग मरीज की हीलिंग की जो क्षमता होती है, घाव भरने की जो क्षमता होती है वो अलग अलग होती है। अतः डॉक्टर बीच बीच में बुलाकर Dressing करते हैं और डिसाइड करते हैं कि टाँकों को कब हटाना है। तो ये stich removal किया जा रहा है और वूंड लाइन में कोई भी डिस्चार्ज नहीं आ रहा है, कोई पस डिस्चार्ज नहीं है, कोई पानी नहीं आ रहा है। पेशेंट की हीलिंग बहुत अच्छी हुई है और जैसा कि मैंने आपको बताया, हीलिंग पावर जो मरीज़ की होती है, घाव भरने की जो क्षमता होती है, मरीज़ के अपनी शरीर के स्वास्थ्य पर निर्भर करती है। अगर मरीज़ अच्छा भोजन ले रहे हैं तो उनका stich line की जो हीलिंग होती है वो अच्छी होती है। यहाँ पर आप नेक्स्ट पेशेंट देख रहे हैं जिसमें कि एब्जॉर्बेबल सूचर यानी कि वाइक्रिल से surgery की गई है और यह वाइक्रिल अगर स्लाइड करता है तो निकाला जा सकता है, अगर स्लाइड नहीं कर रहा है तो इसके दोनों एंड से हम इसको काट सकते हैं। वाइक्रिल घुलनशील धागा होता है, अगर यह स्किन के नीचे रह भी जाता है तो मरीज को कोई इससे परेशानी नहीं होती है, यह धीरे धीरे समय के साथ अपने आप घुल जाता है। अतः यहाँ पर जितना धागा बाहर आ रहा है उतना काट दिया गया है, बाकी Vicryl subcutaneous skin wound line के नीचे ही है और मरीज़ की जो operation की जगह है वहाँ से कोई डिस्चार्ज नहीं है। और हीलिंग भी बहुत अच्छी हुई है। और धीरे धीरे जो इस स्किन पर डार्क पिगमेंटेशन है वह अपने आप ही समय के साथ साफ़ हो जाता है। इसके लिए चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
बस operation के बाद अपने खाने पीने का ध्यान बहुत अच्छी तरह से रखें और जहाँ से operation हुआ है उस जगह की भी सफाई रखें और डॉक्टर ने जो दवाइयाँ दी हैं उसे समय से लेते रहें और जहाँ से operation हुआ है उस जगह को करीब डेढ़ से तीन महीने तक रेस्ट पर रखें। यह एक ओबीस पेशेंट में cesarean section किया गया है और अधिकतर जिन मरीजों को ओबेसिटी होती है, जिनके एब्डोमिनल फैट ज़्यादा होता है, तो वहाँ की सूचर लाइन से अक्सर पस डिस्चार्ज या सीरोसैंगुइनस डिस्चार्ज आता रहता है। लेकिन यहाँ इन पेशेंट की इम्यूनिटी पावर बहुत अच्छी है और operation भी पूरी स्टरलाइज टेक्निक से किया गया है। operation के बारहवें दिन इनके sutures हम रिमूव कर रहे हैं और बहुत अच्छी तरह से इनके हीलिंग आई है, जबकि इनका एब्डोमिनल फैट बहुत ज़्यादा है। तो अच्छे operation के रिज़ल्ट्स आने के लिए आपकी हीलिंग पावर यानी इम्यूनिटी पावर बहुत अच्छी होनी चाहिए। इसलिए operation से पहले, operation के वक्त और operation के बाद अपना आप बहुत ध्यान रखें। रेस्ट और डाइट और डॉक्टर की दवाई से आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं और डॉक्टर के द्वारा दी जाने वाली इंस्ट्रक्शंस को तीन महीने तक ज़रूर फॉलो करें और डॉक्टर जो आपको दवाइयाँ दे रहे हैं उन्हें समय पर लेते रहें और कोई भी परेशानी होने पर डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं। घर बैठकर इंतज़ार ना करें, क्योंकि एक बार अगर operation की जगह पर ख़राबी आना शुरू होती है तो वह बढ़ जाती है और कॉम्प्लिकेशंस के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसलिए दोस्तों, thank you very much. Operation के ऊपर मेरे इससे पहले भी बहुत सारे वीडियोस बने हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। जैसे कि operation के बाद अपनी देखभाल कैसे करें, operation के टाँकों से अगर पस आ रहा है तो उसके बाद अपनी Dressing किस तरीके से कराएं। Thank you friends.